हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम सीखेंगे रासायनिक समीकरण को संतुलित करना। लेकिन प्रश्न यह उठता है कि समीकरण को संतुलित करने की आवश्यकता क्यों है? क्योंकि रासायनिक अभिक्रिया में न तो द्रव्यमान का निर्माण होता है और न ही क्षय। अतः तीर के चिन्ह के दोनों ओर अभिकारकों और उत्पादों के परमाणुओं की संख्या समान होती है। रासायनिक संयोजन के मूलभूत नियम द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार रासायनिक अभिक्रिया में जितना द्रव्यमान अभिकारकों का होता है, उतना ही द्रव्यमान उत्पाद का निर्मित होता है। अर्थात संपूर्ण अभिक्रिया में द्रव्यमान संरक्षित रहता है, जिसे हम द्रव्यमान की अविनाशिता के नियम के नाम से जानते हैं। आपने इसका अध्ययन कक्षा नौवीं में किया है। और इसीलिए रासायनिक अभिक्रिया लिखते समय हम समीकरण को संतुलित करते हैं। आइए अब देखते हैं कि संतुलित और असंतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं। वह रासायनिक समीकरण जिसमें अभिकारक व उत्पाद में परमाणुओं की संख्या समान पाई जाती है, उसे संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। इसके विपरीत जिस रासायनिक अभिक्रिया के समीकरण में अभिकारक व उत्पाद में परमाणुओं की संख्या समान नहीं होती है, उसे असंतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। जैसे मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन क्या दे रहा है? मैग्नीशियम ऑक्साइड। यहाँ पर मैग्नीशियम का एक परमाणु है अभिकारक में और ऑक्सीजन का दो परमाणु है, लेकिन उत्पाद में मैग्नीशियम का और ऑक्सीजन का केवल एक एक ही परमाणु है। अतः हम कह सकते हैं कि यह अभिक्रिया संतुलित नहीं है। संतुलित रासायनिक समीकरण का उदाहरण हम आगे की तालिका पूर्ण करके पा सकते हैं। रासायनिक समीकरण संतुलित है या नहीं, इसकी जांच के लिए इस प्रकार तीन स्तंभ वाली तालिका बनाते हैं। पहले स्तंभ में परमाणु संकेत या नाम लिखते हैं। दूसरे स्तंभ में अभिकारक पक्ष में परमाणुओं की संख्या कितनी है ये लिखते हैं और तीसरे स्तंभ में उत्पाद पक्ष में परमाणुओं की संख्या कितनी है ये लिखते हैं। माना हमें समीकरण दिया गया है सिल्वर नाइट्रेट और सोडियम क्लोराइड का, जो कि सिल्वर क्लोराइड और सोडियम नाइट्रेट इस प्रकार से उत्पाद बनाता है। तो पहले स्तंभ में हमने सभी परमाणुओं का संकेत लिख लिया है, सिल्वर, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सोडियम और क्लोरीन।
सिल्वर के परमाणु की संख्या अभिकारक और उत्पाद दोनों ही पक्ष में एक एक है। उसी प्रकार नाइट्रोजन के परमाणु की संख्या अभिकारक व उत्पाद पक्ष में एक एक है। ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या भी दोनों पक्षों में तीन है, यानी समान है। सोडियम के परमाणु की संख्या भी दोनों पक्षों में एक ही है, ये भी समान है। और क्लोरीन के परमाणु की संख्या भी दोनों पक्षों में एक है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि दिया गया समीकरण यह एक संतुलित रासायनिक समीकरण है।
आइए अब सीखते हैं रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की पद्धति। रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की पद्धति को
प्रयत्न प्रमाद अर्थात हिट एंड ट्रायल मेथड कहते हैं। माना कि हमें समीकरण दिया गया है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड और सल्फ्यूरिक अम्ल आपस में अभिक्रिया करके सोडियम सल्फेट और पानी का निर्माण करते हैं। तो पहले स्टेप में हम क्या करेंगे, दिया गया समीकरण रासायनिक सूत्रों का उपयोग करके पुनः लिखिए। तो दोस्तों, दिए गए समीकरण को अणुसूत्रों की सहायता से इस प्रकार लिखा गया है, NaOH plus H two S O four, ये क्या दे रहा है, Na2SO4 plus H2O। दूसरे स्टेप में है समीकरण संतुलित है या नहीं जांचने के लिए समीकरण के दोनों पक्षों में दिए गए तत्वों के परमाणुओं की संख्या की तुलना कीजिए। तो दोस्तों, तालिका के आधार पर हमें मालूम पड़ता है कि दोनों पक्षों में सोडियम और हाइड्रोजन इनके परमाणुओं की संख्या समान नहीं है, अर्थात यह समीकरण संतुलित समीकरण है। तीसरे स्टेप में है रासायनिक अभिक्रिया के समीकरण को संतुलित करने के लिए जिस यौगिक में परमाणुओं की संख्या अधिक है उस यौगिक में शुरुआत करना आसान होता है। उसी प्रकार इस यौगिकों के जिस तत्व के परमाणु दोनों पक्षों में असमान है उस तत्व का प्रथम विचार करना सुलभ होता है। दोस्तों, इस समीकरण में सोडियम सल्फेट और H2SO4 यानी सल्फ्यूरिक अम्ल, ये दोनों यौगिकों में छह से अधिक परमाणु हैं। कैसे, आइए देखते हैं। सोडियम सल्फेट में सोडियम के दो परमाणु, सल्फर का एक परमाणु, ऑक्सीजन के चार परमाणु हैं, अर्थात कुल सात परमाणु हैं। उसी प्रकार सल्फ्यूरिक अम्ल में हाइड्रोजन के दो, सल्फर के एक और ऑक्सीजन के चार परमाणु हैं, अर्थात कुल सात परमाणु हैं। अब क्योंकि दोनों पक्षों में सोडियम परमाणु की संख्या असमान है, इसलिए हम पहले सोडियम सल्फेट इस यौगिक में सोडियम को संतुलित करना शुरू करेंगे।
सोडियम को संतुलित करने के लिए हम फिर से तीन स्तंभ वाली तालिका बनाएंगे। जैसा कि आकृति में दिया गया है, यह तालिका सिर्फ सोडियम को संतुलित करने के लिए है। पहले स्तंभ में है सोडियम की परमाणु संख्या संतुलित करने से पहले और संतुलित करते समय। दूसरे स्तंभ में है सोडियम परमाणु की संख्या अभिकारक में और तीसरे स्तंभ में है सोडियम परमाणु की संख्या उत्पाद में। अब देखना यह है कि अभिकारक में सोडियम कौन से यौगिक में है, सोडियम हाइड्रोक्साइड में है, तो यहाँ के स्तंभ में लिखेंगे NaOH और उत्पाद में सोडियम कौन से यौगिक में है, सोडियम सल्फेट में है, तो उत्पाद वाले स्तंभ में लिखेंगे सोडियम सल्फेट। अब क्योंकि पहले स्तंभ में लिखा है सोडियम परमाणु की संख्या संतुलित करने के पहले अर्थात शुरुआत में, अब क्योंकि अभिकारक में केवल एक ही सोडियम है तो यहाँ पे हमने एक लिख दिया। अब उत्पाद में कितना सोडियम संख्या है, सोडियम परमाणु की संख्या उत्पाद में दो है, तो वहाँ पे हम दो लिखेंगे। संतुलित करते समय हम अभिकारक वाले कॉलम में एक में दो से गुणा करेंगे। अब यह भी दो हो गया। ध्यान रहे दोस्तों, हमें अणुसूत्र नहीं बदलना है, इसलिए दो से गुणा पूरे यौगिक में होगा अर्थात पूरे सोडियम हाइड्रोक्साइड में होगा। तो नया समीकरण क्या मिलेगा हमें, two N A O H plus H two S O four gives N A two S O four plus H two O. अब बाएं पक्ष व दाएं पक्ष के परमाणुओं की पुनः तुलना करेंगे। तुलना करने पर ज्ञात होता है कि सोडियम और सल्फर तो संतुलित हैं, परंतु अभी ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन असंतुलित है। तो पहले हमें जहां छोटे सहगुणांक से संतुलित करना हो वहां पहले करना चाहिए, क्योंकि ऑक्सीजन को संतुलित करने के लिए बड़े संख्या से गुणा करना पड़ेगा। अब हम फिर छोटी तालिका बनाएंगे हाइड्रोजन को संतुलित करने के लिए, ठीक उसी प्रकार जैसे सोडियम को संतुलित करने के लिए हमने तालिका बनाई थी। अब यह निरीक्षण कीजिए कि बाएं पक्ष में हाइड्रोजन कौन-कौन से यौगिक में है। सोडियम हाइड्रोक्साइड में भी है और H2SO4 में भी है, तो दोनों लिखेंगे यहाँ पर। दाएं पक्ष में हाइड्रोजन कहाँ है, केवल H2O यानी खाली पानी में है, तो यहाँ पर हम केवल H2O लिखेंगे। अब बाएं पक्ष में हाइड्रोजन की संख्या कितनी है, दो NaOH में है और दो H2SO4 में है, अर्थात कुल चार हाइड्रोजन है। दाएं पक्ष में केवल दो हाइड्रोजन है, तो दाएं पक्ष में दो से गुणा करेंगे और पूरे यौगिक में दो से गुणा करने पर हमें नया समीकरण मिलेगा। तो नया समीकरण क्या होगा, two N A O H plus H two S O four gives sodium sulphate अर्थात N A two S O four plus two H two O.
तो दोस्तों, अब यह समीकरण संतुलित है या नहीं है, इसकी हम पुनः से जांच करेंगे।
जांच करने के लिए फिर से हम वही तालिका बनाएंगे, तीन स्तंभों वाली, सभी परमाणुओं के नाम और संकेत लिखेंगे और दोनों पक्षों में परमाणुओं की संख्या लिखेंगे।
जांच करने पर ऐसा दिखाई देता है कि दोनों पक्षों में तत्वों की परमाणु संख्या समान है, इसलिए समीकरण अब संतुलित समीकरण हो चुका है। इस प्रकार क्रमशः प्रत्येक तत्वों के परमाणु संख्या का संतुलन करने के लिए योग्य अभिकारक और उत्पाद को योग्य सहगुणांक लगाकर असंतुलित रासायनिक समीकरण से संतुलित रासायनिक समीकरण में हम बदल सकते हैं।
तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, जहां हम रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार के बारे में अध्ययन करेंगे।